आंटी को 16 साल से था थाइरोड का प्रोलेम था लड़ा गुखता था सुचा ओजाता था कॉप ओजाता था और सब राग देट है दो मार्च 2020 और थाइरोड का रिपोर्ट है टी एसेज 1.87 और ये डेट महीने अपनी प्रोड़क्त यूज करने के बाद में रिपोर्ट जोती बेन पायानी डेट है 10 नवंबर 2020 और थाइरोड का रिजल्ट है यहां पर टी एसेज लेवल 0.641 यानि कि डेट महीने दवा यूज करने के बाद में 65 परसंटेज की राग मिली है और ये प्रोड़क्त से और ये आरिवेजिक दवा से हमको डोड महीने में 16 साल का रिजल्ट डोड महीने में मिल गया है नमस्कार मैं अग्रेशना इतेश गुजरात राजकोट से ये डवल पीएस वेलनेस प्राइवेट लिमिंडेट का डायरक्ट सेलर राजकोट में अभी हमें थाइरोड के बाद लिए एक जबलदस चमतकारिक रिजट मिला है तो हम उनसे मिलने के लिए आए मैं आपसी मुल सैटि अंभी का सोसाइटी राजकोट में रहते है आपको क्या परेसा में थे ह ती कि तने साल से था तो हमां टिको सोलंसा साल शेद हाई-गोंप्रोलम था और और एतोकर की बाई ऑथ कि दाarchy दाख छोग्त को आपको प्या और इस दीच किया रहते घ़ा को है अबी अभी क्या रात मिली उससे तो आपने देखा आंटी ने ये ड़ू पील का थाइरो डोक और इम्यून डोक लिया है डेड महीने पहले चालू किया था अंटी को गले में दर्द सुजन हो जाती थी उसके बाद में यहां पे डालते सुजन होती थी अंदे दर्द करते थे और काफी बल गम बंता था आंटी को तो अभी वो चीज बंद हो गई है और ये डेड महीने में जो दवाय लिया उसका मेटिकल रिपोर्ट यह है अंटी का नाम जोतिबेन एन पायानी डेट है 2 मार्च 2020 और थाइरोट का रिपोर्ट है टी एसेज 1.87 और यह डेट महीने अपनी प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट यूज करने के बाद में रिपोर्ट जोतिबेन एन पायानी डेट है 10 नवंबर 2020 और थाइरोट का रिजल्ट है यहां पर टी एसेज लेवल 0.641 यानि कि डेट महीने दवा यूज करने के बाद में 65 परसंटेज की रात मिली है अंटी को तो इसके बारे में अब का नाम और पता बताई यह नाम इनदर की भायाई और मेरा अटी को 16 साल से थाइरोट था उसके बारे में आप कुछ बताएंगे मेरे मेरी वाइट पोस्ट तो ला साल से थाइरोट था तो मैंने 16 साल होस्टीटल का चकर इकाटा और उसने पच्चाच या सो पावर का सब्सक्राइब कराने का उसका टेक्मेंट का उसकी दवाईयों का बहुत पैसा लगया है सोला साल से में चाहिए फिर भी कुछ अप्राद नहीं मिली और ज्यास्ति बढ़ रहा था गले में सोजन आती थी और कॉप बनता था यह दुख हो रहा है और यह सोजा हो जाता था तो अभी आपको रात में लिए यह आपको प्रोड़क्त प्रोड़क्त करने से जो रात मिलिए उसके बारे में आप उमारे दर्शकों कुछ बताएंगे मैं तो केता हूँ कि यह बार का जो होस्पीटल का दवाई लेते हैं उससे कुछ फरक नहीं पड़ा तो यह प्रोड़क्त से और यह आरिवेजिक दवा से हमको डोड महीने में 16 साल का रिजर्ट लोड महीने में बिल गया है तो मैं सजिस्ट करता हूँ कि जो यह दवाई लेंगे हमने तो लिया और मेरा यह दवाई के बारे में दुगुट कॉंटेक्ट करने का है आरिवेजिक अपक्षण करते है आरिवेजिक अवाई